हेलो फ्रेंड्स, ये जो आर्टिकल है आपका ये Anti Defection Law पे है। जो Anti Defection Law है, जैसा आपको पता है, हमारे फिफ्टी सेकेंड जो अमेंडमेंट हुआ था उसमें उसके थ्रू टेंथ शेड्यूल ऐड किया गया था 1985 में। और इसमें जो, अ, लोग जो पार्टी में जो लोग एक पार्टी से दूसरे पार्टी में शिफ्ट कर जाते थे, इसको रोकने के लिए, यानी कि आया राम और गया राम का जो आपको पता होगा, जिस तरह से लोग एक पार्टी को छोड़ के, अ, रह रह के दूसरे पार्टी में शिफ्ट कर जाते थे, उसके अगेंस्ट ये Anti Defection Law लाया गया था। इसका ज़रूरत क्यों हुआ? तो पहला तो to uphold the will of the people, मतलब कि जिस पार्टी में आपको, जिस पार्टी के लिए आपको चूज़ किया गया, आदमी लोगों ने आपके को वोट किया, उसको छोड़ के आप दूसरे पार्टी में शिफ्ट कर जा रहे हो जब मन हुआ, जैसे मन हुआ, पैसे के लिए या हॉर्स ट्रेडिंग के लिए। तो इसलिए, अ, पहला तो कि लोगों के विल को अपहोल्ड करने के लिए, दूसरा कि जो डेमोक्रेटिक रीअलाइनमेंट है of parties in legislature by merger of parties, ताकि, अ, जो, अ, डेमोक्रेसी है वो मेंटेन हो, साथ में जो पार्टीज़ एक दूसरे में मर्ज करने, करना चाहती थी उसको सही तरीके से वो हो। तीसरा है कि to prevent non developmental expenditure incurred in irregular election, मतलब कि, अ, रह रह के ये जो हॉर्स ट्रेडिंग होता था, सीट्स खरीदे जाते थे, लोगों को खरीद के पार्टी चेंज कर, करवाया जाता था। इससे क्या होता था कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ या जो हमारा का लेजिस्लेचर है, लोकसभा है, वो अनस्टेबल हो गई थी और वो स्टेबिलिटी मेंटेन करने के लिए भी Anti Defection Law ज़रूरी था। नेक्स्ट है कि जो लॉयल्टी है, to ensure loyalty of members to political parties and its policies, और साथ में, अ, जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है उसको मेंटेन करने के लिए। तो बेसिकली वो स्टेबिलिटी मेंटेन करने के लिए ओवरऑल देख सकते हो आप कि Anti Defection Law लाया गया, जो कि टेंथ शेड्यूल का पार्ट है। इसमें, अ, डिस्क्वालिफिकेशन होता है अगर आप अपना मेंबरशिप छोड़ दो या वोट या एब्सटेन करो, अ, और साथ में या फिर, अ, ऐसा कोई एक्ट करो जो कि आपके पार्टी के अगेंस्ट हो, और साथ में अगर इंडिपेंडेंट मेंबर के लिए अलग प्रोविज़न है, नॉमिनेटेड मेंबर के लिए अलग प्रोविज़न है, जो कि आप देख सकते हो। तो, अ, अब इसका जो दूसरा एस्पेक्ट है जो आपको समझना पड़ेगा कि जो डाटा है वो दिखाता है कि total of 12 Lok Sabha MPs defected to recontest polls, मतलब कि, अ, ऑलरेडी जो एडीआर का रिपोर्ट है उसके अनुसार। दूसरा कि 45% एमएलए जो है उन्होंने अपनी पार्टी स्विच की है, अ, जो 2016 और 20 के बीच में। साथ में जिन्होंने अपना पार्टी बदला उनमें से 48% यानी कि 170 लोग विक्टोरियस हुए। उसी तरह 52% of 433 defected MLAs and MPs were able to get re-elected. तो ये दिखाता है कि लोगों के के जो कंसेप्शन है ऐसे लोगों का वो ख़राब नहीं हुआ है। जब 52 परसेंट लोग ऑल री इलेक्ट होके आ रहे हैं, ऐसे लोग जो you know defect किए अपने पार्टी से, तो आपको दिख रहा है कि जो इन जनरल पब्लिक है उसको ज़्यादा इससे इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा है। अब बात है कि इश्यूज़ क्या हैं in the prevalent ideas of anti defection. एक तो ये कि जब आप एंटी डिफेक्शन के नाम पे हर एक एमपी से या एमएलए से अपने पार्टी जो है अपने अनुसार वोट करा रही है तो ये तो ये गलत है ना। उसके जो फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन है उसके अगेंस्ट जाता है कि अगर कोई इंसान किसी लेजिस्ले कोई कानून के अगेंस्ट वोट देना चाहता है तो वो नहीं दे सकता क्योंकि उसकी पार्टी ने उसे ऐसा कहा है, और अगर वो उसके अगेंस्ट जाके अपने पार्टी के अगेंस्ट जाके वोट दिया तो उसे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। दूसरा है कि ये जो अकाउंटेबिलिटी है, देखिए जब Anti Defection Law के कारण एक एमएलए की जो अकाउंटेबिलिटी है उसकी पार्टी के तरफ ज़्यादा हो गई इंस्टेड ऑफ जनरल पब्लिक के लिए। जनरल पब्लिक जो उसे जिस जिन्होंने उसे वोट देकर सीट दिया लोकसभा में या M as an MP MLA, तो वो तो उसके अगेंस्ट है, वो तो अपनी पार्टी का ज़्यादा फॉलो करेगा, नहीं तो वो तो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। तीसरा है कि ये रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट के जो पूरा फंडामेंटल है उसके अगेंस्ट है, तो आपको ये बात समझना पड़ेगा। तो बात है कि आ, क्यों Anti Defection Law जो है उसको ओवरऑल करने की ज़रूरत है। तो जैसे मैंने कहा कि पॉलिटिकल पार्टी का कोई लाइबिलिटी नहीं है, जो आ, अपने मेंबर को जैसे मन हो वैसे वोट करवा सकती है। जो दूसरा है कि प्रॉब्लम विद मर्जर प्रोविज़न, मतलब कि अगर मर्ज कर जाती है two third of the members agree to merge, तो वो फिर डिस्क्वालिफिकेशन के क्राइटेरिया में नहीं आता है। तीसरा है कि यहाँ पे जो प्रेसाइडिंग ऑफिसर है उसके पास बहुत पावर है, वो डिसाइड कर सकता है कि डिस्क्वालीफाई करना है मेंबर को या नहीं, ठीक है। तो चौथा है कि ये ऐसा नहीं है कि Anti Defection Law के बाद इंस्टेबिलिटी नहीं देखी गई है, बल्कि अभी भी खरीद फरोख्त हो रहा है मेंबर्स का। तो ऐसा तो नहीं है कि Anti Defection Law जो है वो एक जादुई पिल है जिससे कि बाकी सब कुछ सही हो गया, ऐसा तो नहीं है जैसा कि आप देखते होगे न्यूज़ में भी। फिर पाँच है कि expulsion does not attract disqualification, मतलब कि किसी एक मेंबर को एक्सपल एक्सपेल किया जा सकता है पार्टी से, लेकिन हो सकता है वो री इलेक्ट हो गया है, तो ऐसा तो नहीं है कि it's a it's like a you know जादुई की छड़ी कोई। तो बात है कि आ, क्या किया जा सकता है इसको और ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए। पहले तो जो डेफिनेशन है डिफेक्शन डिफेक्शन का वो उसको क्लियर और नैरो डाउन करने की ज़रूरत है। दूसरा कि आप सिर्फ जब हम डेमोक्रेटिक कंट्री हैं तो ज़रूरी है कि जो पार्टीज़ हैं उनके खुद में डेमोक्रेसी होनी चाहिए, उनका जो फंक्शनिंग है वो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, उनका खुद में अकाउंटेबिलिटी होना चाहिए। तो इंट्रा पार्टी डेमोक्रेसी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसी तरह एथिक्स कमेटी का इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी है और जो प्रेसाइडिंग ऑफिसर है उसको इतना पावर नहीं मिलना चाहिए।
जो गवर्नर या प्रेसिडेंट है उसके एडवाइस के अनुसार जो प्रेसाइडिंग ऑफिसर है उसको काम करना चाहिए। फिर नेक्स्ट है कि जो making defection and internal issue of the party, तो और साथ में क्लैरिटी की ज़रूरत है। तो इस तरह से हम Anti Defection Law जो है उसको और ज़्यादा इफेक्टिव बना सकते हैं। तो, uh, that's it for now. I hope आपको वीडियो अच्छा लग रहा है। अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.